प, फ, ब, भ और म अक्षरों को लिखना। आज हम बच्चों को बिंदुओं को जोड़कर प, फ, ब, भ और म अक्षर लिखने का तरीका सिखाएंगे। बच्चों की कॉपी में आज की तारीख और यहाँ पर दी गई बिंदुओं को उतारिए। बच्चों को एक पेंसिल का उपयोग करके पहला अक्षर प लिखना सीखने के लिए सभी बिंदुओं को जोड़ने के लिए कहिए। पहले एक छोटी खड़ी रेखा, उसे जोड़कर एक आधा गोल और उसे जोड़ देंगे एक खड़ी रेखा से और आखिर में ऊपर एक लेटी रेखा बनाएंगे। अगला अक्षर है फ। पहले हम प निकालेंगे जो हमने अभी सीखा है और बीच से एक आधा गोल निकालेंगे और ऊपर में एक लेटी रेखा बनाएंगे। बन गया फ। अब हम सीखेंगे ब। पहले एक आधा गोल निकालेंगे, इसे जोड़कर एक खड़ी रेखा और अब आधी गोल के अंदर एक तिरछी रेखा बनाएंगे और आखिर में ऊपर एक लेटी रेखा। बन गया ब। अब हम लिखेंगे भ। पहले एक गोल निकालेंगे, फिर एक खड़ी रेखा, उसे जोड़कर एक तिरछी रेखा और एक लेटी रेखा। इसे एक खड़ी रेखा से जोड़ देंगे और सिर्फ खड़ी रेखा के ऊपर एक लेटी रेखा बनाएंगे। आज का आखिरी अक्षर है म। पहले एक खड़ी रेखा, फिर तिरछी रेखा, उसे जोड़कर एक लेटी रेखा जिसे हम एक खड़ी रेखा के साथ जोड़ेंगे और आखिर में ऊपर एक लेटी रेखा बनाएंगे। बन गया म। आज हमने बच्चों को पांच नए अक्षर प, फ, ब, भ और म लिखना सिखाया। अब बच्चों की कॉपी में बिंदुओं को बनाकर उन्हें यही गतिविधि कई बार दोहराने के लिए कहिए और कॉपी में उनके पूरे काम की तस्वीर लेकर हमें व्हाट्सएप ग्रुप पर भेज दीजिए।